Role of effective teachers in managing the classroom हम इससे पहले भी teachers के किरदार के बारे में बात कर रहे थे कि वो उनका classroom के अंदर क्या role और किरदार होना चाहिए जिसके तहट effective classroom strategies जो हैं वो सामने आ सकें हमने rules and procedures की बात की और ये बात की कि rules and procedures जो हैं उनकी effective manifestation के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि उनको lesson की शकल में पेश किया जाए और उनकी proper reinforcement की जाए इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो rules है उनकी proper instruction जो है वो classroom में की जाए अब ये depend करता है student जो है वो किस level के उपर पढ़ रहा है अगर primary school student है तो वहाँ पर reinforcement of rules जो है वो बार-बार करने पड़ते हैं और वो बहुत ज़रूरी हैं वरना students जो है वो rules जो है वो भूल जाते हैं तो instruction जो है of specific rules about appropriate behaviors जो है ये बहुत important है इसको आप अपने instruction का हिस्सा बनाईए और एक week के अंदर आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपने इन rules को अपने lesson का हिसा किस stage के उपर बनाना है तो जब आप weekly planning करते हैं जब आप अपने lesson plans बनाते हैं और आपको अपनी lesson plan की duration का पता होता है तो इस चीज़ का खयाल रखें कि आपने week में तीन या चार मरतबा ऐसे कौन से rules हैं जिनकी reinforcement अपने lesson plan के अंदर करनी है इसके बहुत से तरीके हो सकते हैं जो instruction है classroom की वहाँ पर आप lesson plan के जरीए उसमें inbuilt कर सकते हैं मिसाल के तौर पर आपका lesson plan ही ऐसे मौजू के उपर है जिसमें rules आ जाते हैं तो वहाँ पर ये बहतर तरीके के साथ integrate हो सकते हैं तो try to integrate the rules with your lesson and make it look like a part of your lesson plan ये बहत जरूरी है बाज उकात अगर आप rules को direct moralizing के जरीए पेश करते हैं तो उसका student के उपर उतना अच्छा असर भी नहीं होता है student जो है वो उसको एक moralizing सा behavior समझता है और ये समझता है ये teacher ये बोलेंगी दो-तीन rules repeat करेंगी और हम सुनेंगे और उसके बाद हम भूल जाएंगे लेकिन अगर आप उसको अपने classroom lesson के अंदर integrate कर लेते हैं और lesson ऐसा है जो automatically rules को reinforce कर रहा है तो ये एक बहतरीन तरीका है rules की reinforcement का और उनकी proper instruction का इसके इलावा ये भी बहत ज़रूरी है कि हम students की monitoring करें monitoring is very important हम इस चीज़ को closely watch करें कि students जो है कि आया वो rules को properly follow कर रहे हैं कि नहीं rules को सिरफ बताना ज़रूरी नहीं है rules की जो compliance है और उसकी जो monitoring है ये बहत ज़रूरी है और monitoring जो है वो आप मुख्तलिफ तरीकों के साथ कर सकते हैं मिसाल के तौर पर अगर students कोई written काम कर रहे हैं और उसमें उनको disturb नहीं करना अपने साथी को तो आप ये उनके करीब जाकर देख सकते हैं उनकी proper monitoring कर सकते हैं that they are not disturbing their fellow colleague or their peer that is very important so monitoring is a very important part of effective teaching इसके इलावा organization of class time बहत ज़रूरी है how have you organized your class time in a way that proper time is devoted to instruction बाज अकात ये होता है के classroom time जो है वो सही तरह से teacher manage नहीं कर पाती जिसकी वज़ा से problem behavior start हो जाते हैं so please give due time to the organization of class time कौन सा वक किस चीज के लिए दरकार है अगर आप lesson का आगास करते हैं तो आप motivation के लिए कितना time देंगे और बाकी जो आपकी stages है lesson plan की वो कितना time देंगे और उसके बाद recap के लिए भी कितना time देंगे तो जब class time ही properly manage हो रहा है तो वहाँ पर problem behaviors और disruptive behaviors जो है उनका सामने आना जो है वो कम हो जाता है so that is part of effective teaching and that is part of effectively utilizing classroom management strategies